पढ़ाने वालों को मेरा सलाम। सभी शिक्षक साथियों को नमस्कार। मैं आद्या त्रिपाठी, प्राथमिक विद्यालय डोरमा कड़ा कौशाम्बी से। आज मैंने आप लोगों के समक्ष बच्चों में सीखने के स्तर का आकलन कैसे करें, इस टॉपिक पर कुछ पॉइंट्स बनाए हैं, वो रख रही हूँ। बच्चों में सीखने के स्तर का आकलन कैसे करें, तो सामान्यतः इसका उत्तर होगा सत्र परीक्षा, अर्धवार्षिक परीक्षा, वार्षिक परीक्षा। यदि किसी परीक्षा में एक बच्चा किसी विषय में पचास में से चालीस अंक प्राप्त करता है तो क्या आप बता सकते हैं कि उसे क्या नहीं आ रहा है? या ये बता सकते हैं कि बच्चे ने क्या क्या सीख लिया है? या ये बता सकते हैं कि बच्चे ने उस विषय में कक्षा अनुरूप किन किन मूल दक्षताओं को प्राप्त कर लिया है? अंक आधारित मूल्यांकन हमें बच्चों की वास्तविक सीख स्तर को नहीं बता पाता है। यह इतना बताता है कि बच्चे ने सत्तर या अस्सी परसेंट अंक प्राप्त कर इतने प्रतिशत पाठ्यक्रम को समझा है। <clears throat> यदि शिक्षक जिज्ञासु है तो उसकी उत्तर पुस्तिका देखकर समझ जाता है कि बच्चे ने किन किन बिंदुओं को समझा है। इससे आगे इस प्रकार के मूल्यांकन का कोई और उपयोग नहीं होता है। इसके लिए हम क्या करेंगे? इसके लिए हम बच्चों का चिन्हांकन करेंगे। ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? ऐसी स्थिति में हम पहले बच्चों का चिन्हांकन करेंगे। तो अब हमारा जो शैक्षिक सत्र प्रारंभ हो रहा है उसमें हम कक्षा तीन से आठ तक के बच्चों के लिए एक योजना तैयार करेंगे। आरंभिक परीक्षण माध्यम इस योजना का पहला चरण होगा। इसके लिए इसके लिए हमें आधारभूत आकलन प्रपत्र प्रत्येक विषय पे तैयार करना होगा। इसके प्रश्न पिछली कक्षा तक की मूलभूत दक्षताओं के आधार पर बनाए जाएँगे। उदाहरण के लिए मैं आपको बताती हूँ, कक्षा आठ के बच्चों के आधारभूत आकलन प्रपत्र में कक्षा एक से सात तक की मूलभूत दक्षताओं के आधार पर प्रश्न बनाए जाएँगे। प्रत्येक प्रश्न किस लर्निंग आउट पर आधारित है, ये अलग से ज़रूर लिख लें। इससे हमें ये जानने में आसानी होगी कि किस लर्निंग आउटकम पर बच्चों के साथ कार्य करना है तथा बच्चे किस समूह के अंतर्गत आ पा रहे हैं। फिर प्रश्नों की रूपरेखा कैसी होगी? ज्ञानात्मक प्रश्न 20 परसेंट, बोधात्मक प्रश्न 50 परसेंट देने होंगे, अनुप्रयोगात्मक प्रश्न 20 परसेंट और तर्कात्मक प्रश्न 10 परसेंट होंगे। आरंभिक परीक्षण प्रक्रिया।
इसमें पहले से ही विषयवार आरंभिक परीक्षण प्रपत्र बनाकर रखना होगा। प्रत्येक प्रश्न किस लर्निंग आउट पर आधारित है, इसको भी नोट करना होगा। एक लर्निंग आउट का, आउटकम का एक ही प्रश्न हो, ये ध्यान रहे। कक्षा तीन से पाँच तक के बच्चों के लिए ये देखिए चार्ट मैंने तैयार किया है। कुल प्रश्न होंगे पंद्रह, जिसमें दस प्रश्न ऑब्जेक्टिव और पाँच प्रश्न सब्जेक्टिव होंगे। प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का होगा और पूर्णांक पैंतालीस अंक का होगा। इसी प्रकार कक्षा छः से कक्षा आठ तक के बच्चों के लिए कुल प्रश्न पच्चीस, जिसमें से बीस प्रश्न ऑब्जेक्टिव और पाँच प्रश्न सब्जेक्टिव होंगे। प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का होगा, इस प्रकार पूर्णांक पचहत्तर अंक का होगा। प्रश्न पत्र की आंसर की पहले से ही तैयार करनी होगी। इस तरह ये एक छोटा सा नोट्स मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया है। अब आगे आरंभिक परीक्षण के दौरान किन किन बातों का ध्यान रखना होगा वो मैं आपको आगे बताऊंगी। जय हिंद।